अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां के किताब से चैप्टर नंबर 14 पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है खेती। और ये खेती नाम का जो चैप्टर है ये एक नज़्म है, यानी कि कविता है, और बहुत ही शानदार नज़्म है। वाकई में ये कविता लिखा गया है, एक अलग ही विचारधारा क्रिएट किए हैं इस चैप्टर के जो लेखक हैं amiqhanfi, ये अलग विचारधारा मतलब यूनिक बात बताए हैं। खेती नाम सुनकर आप लोगों को लग रहा होगा कि इसमें खेती बाड़ी के बारे में बताया गया होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। खेती बाड़ी से रिलेटेड है बट हमारी ज़िंदगी और मौत से भी रिलेटेड है। मतलब यूनिक बात बताएं। जिस तरह अभी के इंसानों की विचारधारा होती है, जिस तरह हम लोग अभी के ज़माने में लोग सोचते हैं यूनिक यूनिक बातें, ये बातें मतलब इस तरह की बातें आज से कई साल पहले amiqhanfi amiqhanfi जो है ना वो सोच लिए थे, ठीक है ना। और ये नज़्म कविता लिखे थे, वाकई में ये कविता है। तो मैं आप लोगों को इस कविता के प्रत्येक लाइन को मतलब उस पढ़कर उसका मतलब बताऊंगी और हम लोग समझेंगे आखिर इस खेती नाम के चैप्टर में, इस कविता में बताया क्या गया है। लेकिन सबसे पहले amiqhanfi के बारे में जानिए। इतना तो मालूम आप लोगों को चल ही गया होगा कि खेती नाम के इस चैप्टर के मुसन्निफ़ यानी कि लेखक कौन है, तो amiqhanfi है। तो इनकी असल नाम, इनका असल नाम क्या है, रियल नेम, वो है अब्दुल अजीज़ हनफी। amiqhanfi का असल नाम अब्दुल अजीज़ हनफी, याद रखिएगा। और इनकी पैदाइश की बात कर लें तो इनकी पैदाइश हुई थी 1928 ईस्वी में मध्य प्रदेश के ज़िला इंदौर के मियो छावनी में, ठीक है, याद रखिएगा। और आगे बढ़िए, तारीख़ और सियासत। तारीख़ यानी कि हिस्ट्री, सियासत यानी कि पॉलिटिक्स। हिस्ट्री और पॉलिटिक्स के मज़ामीन में इन्होंने एमए किया है, यानी कि हिस्ट्री और पॉलिटिक्स के सब्जेक्ट से इन्होंने एमए की, एमए किए ये, ठीक है। और आगे बढ़िए, फ़लसफ़ा, मौसीकी और अदबियात से इनका काफ़ी लगाव था। फ़लसफ़ा यानी कि फ़िलासफ़ी, मौसीकी यानी कि म्यूज़िक, और उसके बाद से अदबियात यानी कि लिटरेचर। तो फ़िलासफ़ी, म्यूज़िक और लिटरेचर, इन तीनों से इनका ख़ास लगाव था, मतलब बहुत शौक़ था, और इसीलिए फ़लसफ़ा, मौसीकी, अदबियात, इन तीनों के बारे में इनका ख़ास नॉलेज भी था, सीखे थे, पढ़ाई किए थे, ठीक है, म्यूज़िक भी सीखे थे। चलिए आगे बढ़िए, ऑल इंडिया रेडियो में स्टेशन डायरेक्टर की हैसियत से तवील मुद्दत तक मुलाजमत की है। ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन में इन्होंने स्टेशन डायरेक्टर की हैसियत से, स्टेशन डायरेक्टर के पोस्ट पर रहकर कई मतलब तवील मुद्दत यानी कि बहुत ही लंबे समय तक ये ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन में काम किए थे, जॉब किए थे वहाँ पर स्टेशन डायरेक्टर की हैसियत से। तो ये याद रखिएगा। आगे बढ़िए, इनका पहला मजमुआ यानी कि पहला किताब का नाम है संग पैराहन, याद रखिएगा, इम्पॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि amiqhanfi के पहले मजमुआ का नाम क्या है, और ऑप्शन में दिया रहेगा संग पैराहन, तो आप लोग लगा दीजिएगा। चलिए आगे बढ़िए, इनकी तवील नज़में भी हैं, यानी कि बहुत ही लंबी लंबी नज़में। तो इनकी कुछ तवील नज़में हैं जैसे कि सिंदबाद, शहज़ादा, सैयारगाह, और सूरतुल नाकूस, सूरतुल नाकूस वगैरह वगैरह इनकी ढेर सारी तवील नज़में भी हैं। मतलब ये एक तरह से नज़्म लिखने की वजह से ही फ़ेमस हुए थे, तो इनका सबसे ज़्यादा नज़्म ही है जो ज़्यादा बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ। तो कुछ तवील भी नज़में लिखे, कुछ नज़्म यानी कि कविता की किताब भी लिखे जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हुआ। लेकिन उसके अलावा ये तनक़ीदी किताब भी लिखे। तनक़ीद का मतलब मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, आप लोग अब मुझे कमेंट कर कर बताएंगे कि तनक़ीद का मतलब क्या होता है, क्योंकि मैं बार बार बताई हूँ, अब मैं थक गई हूँ बताते बताते, अब आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा, ठीक है। शोले के शनाख्त, शेर चीज़ देगरस्त, ये दोनों क्या है, तनक़ीदी किताबें हैं, ठीक है। और लास्ट में amiqhanfi का इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में दिल्ली में, दिल्ली में ही उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में इनकी मौत हो गई थी। तो ये हो गया amiqhanfi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए मैं आप लोगों को इस खेती नाम के नज़्म यानी कि इस कविता के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मतलब समझाती हूँ। तो देखिए मेरे सामने ये रहा बुक आप लोगों के कहकशां की किताब का, और देखिए लिखे हैं amiqhanfi शुरुआत में, बहुत ही छोटा मतलब ये नज़्म है यानी कि कविता है, लेकिन इसमें जो बातें बताई गई है ना वो बहुत बड़ी बात है, ठीक है ना। वो बोला नहीं जाता है कम बोलिए लेकिन कम शब्द में ही आप बहुत कुछ बोल दीजिए, उसी तरह यही मतलब वही वाला भावना और वही वाला विचारधारा इसमें amiqhanfi डाले हैं। सबसे पहले जानिए कि इस कविता में अब क्या बताया गया है। देखिए इसमें बताया गया है कि जिस तरह इंसान फसल की खेती करता है, फसल को बोता है, उगाता है, पालता है और लास्ट में जब फसल तैयार हो जाता है तो इंसान जो है ना फसल को काट लेता है। In the same way, in the same way वक्त की खेती इंसान होता है। जिस तरह इंसान की खेती फसल होते हैं, ठीक है, यानी कि फसल की खेती इंसान करता है, इन द सेम वे इंसान की खेती जो है ना वो वक्त करता है। वक्त इंसान को बोता है यानी कि पैदा करता है, उसके बाद वक्त जो है ना इंसान को उगाता है यानी कि बढ़ने का मौका देता है, और उसके बाद से पालता है। वक्त जो है पालता है यानी कि इंसान अपनी ज़िंदगी में जो चाहे कर सकता है, जो भी शौक़ पूरा करना चाहे कर सकता है, यानी कि वक्त पालने का भी मौका देता है। और उसके बाद से जब इंसान की उम्र हो जाती है, मरने का समय हो जाता है, तो वक्त जो है ना वो फसल की तरह काट लेता है इंसान को, यानी कि इंसान की मृत्यु हो जाती है। तो वही बात बताने की कोशिश की है। मतलब देखिए कितना यूनिक बात है amiqhanfi, कितने मतलब ये कितना यूनिक, खेती सभी लोग जानते हैं कि हाँ खेती, लेकिन उसमें क्या यूनिक बात हो सकती है वो amiqhanfi ने मतलब ये देखा कि जिस तरह इंसान जो है फसल की खेती करता है, इन द सेम वे वक्त इंसान की खेती करता है। जिस तरह इंसान फसल को बोता है, उगाता है, पालता है और काट लेता है अंत में, इन द सेम वे वक्त भी इंसान को बोता है, उगाता है, पालता है और लास्ट में काट लेता है, यानी कि क्या कर इंसान की मौत हो जाती है, उसकी मृत्यु हो जाती है। वही बात बताने की इस कविता में कोशिश की गई है। देखिए अब मैं आप लोग को पूरा इस कविता का लाइन पढ़कर समझाती हूँ। लिखे हैं amiqhanfi शुरुआत में कि वक्त की खेती हम, वक्त बोता है, उगाता, पालता है और बढ़ने के मौक़े भी हमें देता है वक्त। सब्ज को ज़र्रे बनाने की इजाज़त मरहमत करता है और नाचने देता है बाद शोख की मौजों के साथ, झूमने देता है सूरज की किरण की हमदमी में, चांदनी पीकर हमें बदमस्त होता पाके खुश होता है वक्त। यहाँ पर बोला जा रहा है कि वक्त की खेती है हम, जिस तरह इंसान की खेती होती है फसल, इन द सेम वे वक्त की खेती हम लोग इंसान हैं। वक्त हमें बोता है यानी कि हम लोग को पैदा करता है, उगाता है, यानी कि हम लोग बढ़ते हैं अपनी ज़िंदगी में, लगातार प्रोग्रेस करते हैं, और पालता है यानी कि हम अपनी ज़िंदगी में जो चाहे वो कर सकते हैं, अपने शौक़ को पूरा कर सकते हैं, ठीक है ना। और सब्ज़ को ज़र्रे बनाने की इजाज़त मरहमत करता है। जिस तरह इंसान जो है अपने खेत में सब्ज को सब्ज़ी को बोता है या फिर कोई भी फसल को बोता है तो उसमें उसको फलने फूलने का मौका देता है। इन द सेम वे वक्त भी जो है ना हम लोगों को जब बोता है तो हम लोगों को फलने फूलने यानी कि अपनी ज़िंदगी में अपने शौक़ को पूरा करने, अप, कुछ हासिल करने का भी मौका देता है। मतलब हम लोग अपनी ज़िंदगी में जो चाहे वो कर सकते हैं और फलने फूलने का मौका वक्त हमें देता है। और लेकिन हाँ, मगर अंजाम कार काट लेता है हमें, हम बला आखिर उसके लुक़मे, हम बला आखिर उसकी फ़सल। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हाँ, वक्त हमें फलने फूलने का तो मौका देता है, हम अपनी ज़िंदगी में जो चाहे कर सकते हैं, ठीक है ना। वक्त हम लोग को पालता है, लेकिन अंजाम कार, अंजाम यही होता है कि आखिर में हम लोग वक्त के लुकमे बन जाते हैं, वक्त का भोजन बन जाते हैं, एक तरह से फसल बनकर तैयार हो जाते हैं हम लोग, और वक्त बला आखिर यानी कि अंत में फसल की तरह हम लोग को काट लेता है, यानी कि हम लोग की मौत हो जाती है, ठीक है ना। ये था आप लोगों का, बस इतना ही है। लेकिन इसमें सोच देखें कितना अच्छा क्रिएट किया गया है सोच खेती को लेकर। मतलब वाकई में मुसन्निफ़ होते हैं लेखक, हर एक चीज़ को बयान कर देते हैं, वो एक यूनिक चीज़ ढूंढते हैं किसी भी चीज़ में। फूल को देखेंगे तो उसमें क्या यूनिक चीज़ है, क्या यूनिक बात है, वो सोचते हैं। तो उसी तरह amiqhanfi जो है ना, ये सबसे बड़ी बात है कि आज से कई साल पहले ये बात सोचे थे खेती को लेकर। खेती मतलब ये सोचे थे कि लोग खेती करते हैं, इससे मतलब क्या नई चीज़ क्रिएट कर सकते हैं। तो इन्होंने सोचा कि जिस तरह इंसान वक्त की खेती करता है, इन द सेम वे वक्त जो है हम लोग इंसान की खेती करता है। तो वही बात मतलब ये amiqhanfi आज से कई साल पहले इस नज़्म में बताए थे, ये सबसे बड़ी बात है। तो ये था आप लोग का पूरा चैप्टर। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और उसके बाद से आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाना मत भूलिएगा। घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।